हेलो दोस्तों, COOK WITH NEERAJA में आपका स्वागत है। तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ क्रिस्पी करारे आलू के पकौड़े। आज के आलू के पकौड़े बिना बेकिंग सोडा के और बिना बेकिंग पाउडर के हम बनाएंगे। बहुत ही हल्के फुल्के और क्रिस्पी तैयार होंगे। मैं शेयर करूंगी एक ऐसी टिप्स के साथ जो आपके आलू के पकौड़ों को बनाएगी क्रिस्पी और करारे। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आलू के पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार मीडियम आकार के आलू लिए हुए हैं। इनको मैंने छील कर अच्छी तरीके से धोकर रख लिया है। तो अब हम इसके पतले पतले स्लाइसेस कट करेंगे। जिस तरीके से हम चिप्स के स्लाइसेस कट करते हैं उसी तरीके से हमें इनके स्लाइसेस कट करते जाना है। मोटे स्लाइसेस हम नहीं काटेंगे, नहीं तो हमारे जो पकौड़े हैं वो उसमें अंदर से जो आलू है वो कच्चे रह जाएंगे। अब देखिए मैंने यहाँ पर पतले पतले इसके स्लाइसेस कट कर लिए हैं सभी आलूओं के। तो अब हम इसमें एक बाउल में इन सभी स्लाइसेस को इस तरीके से रख लेंगे। अब हम इसके लिए इसका बैटर रेडी करेंगे। तो चलिए हम बेसन का बैटर रेडी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक कटोरी बेसन और आधा कटोरी हम इसमें ऐड करेंगे चावल का आटा। चावल के आटे से हमारे जो पकौड़े हैं वो एकदम क्रिस्पी बनेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच चिली फ्लेक्स, एक चम्मच हम नमक ऐड करेंगे। नमक आप स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर कटा हुआ हरा धनिया और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच हम ऐड करेंगे धनिया पाउडर। अब हम इस सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका बैटर रेडी करेंगे। तो हमें इसमें एक साथ पानी ऐड नहीं करना है, हमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करना है, जिससे हमारा जो बैटर है वो एकदम परफेक्ट तरीके से बनेगा। तो आप इसे थोड़ा-थोड़ा इस तरीके से पानी डालते हुए इसके बैटर को अच्छी तरीके से बनाइए। इसमें हमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने देना है, एकदम परफेक्ट तरीके से इसको मिक्स करते जाइए। मिक्सर से इस तरीके से हम मिक्स करेंगे ना तो हमारा बैटर जितना हम अच्छी तरीके से इसको मिक्स करेंगे उतना ही हमारे जो पकौड़े हैं वो अच्छे और एकदम क्रिस्पी बनेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर एकदम मिक्सर से इस तरीके से मिक्स करते जाना है। तो यहाँ पर हमारा जो बैटर है वो एकदम परफेक्ट तरीके से रेडी हो गया है। तो अब मैंने इसमें ऐड किया है एक चम्मच तेल। आप ऑयल कोई सा भी किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है। तो इससे क्या है, हमारे भजिए एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी रहेंगे। तो चलिए हम इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरीके से और बैटर हमारा एकदम परफेक्ट तरीके से रेडी हो चुका है। देखिए मैं आपको इसको इस तरीके से बताती हूँ, मैं ऐसे आपको पास से भी बताती हूँ कि इस तरीके का बैटर हमारा रहना चाहिए। इससे क्या है, हमारे जितना बैटर हमारा परफेक्ट रहेगा उतने ही हमारे पकौड़े एकदम परफेक्ट तरीके से बनेंगे। तो चलिए बनाना शुरू कर देते हैं। इसमें हम जो हमने स्लाइसेस कट की थी आलू को, उसको इसमें इस तरीके से डिप करेंगे और डिप करने के बाद हम कढ़ाई में छोड़ते जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हम आलूओं को इस तरीके से डिप करते जाएंगे बैटर में। तो यहाँ पर मैंने गैस पे कढ़ाई पहले से ही रख दी थी, तो यहाँ तेल हमारा एकदम गर्म हो चुका है। तो यहाँ हम गैस को मीडियम फ्लेम पर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर करते हुए अब हम सारे जो आलू के जो हमने स्लाइसेस कट किए थे उसको बेसन के बैटर में इस तरीके से डिप करते हुए छोड़ते जाएंगे।
तरीके से हम सभी पकौड़ों को इसमें डिप करेंगे और छोड़ते जाएंगे। और इस तरीके से हम जब डालेंगे ना तो इसमें ये फूलने भी लगेंगे। देखिए ये एकदम फूलने भी लगे हैं। और अब हम इसे पलट देंगे और हल्के हल्के हाथों से तरीके से पलटते जाएंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकाएं, माने फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पर हम नहीं पकाएंगे इसे, एकदम फ्राई नहीं करेंगे, एकदम मीडियम फ्लेम पर ही हम करेंगे। ज़्यादा लो मीडियम फ्लेम पर भी नहीं, हाई लो मीडियम फ्लेम पर हम इसे फ्राई करते जाएंगे। तो इस तरीके से अलटते पलटते हम इन्हें सेकेंगे और सेकने के बाद अब इसे देखिए एकदम कलर इनका चेंज हो चुका है और एकदम परफेक्ट तरीके से ये सिक चुके हैं। तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और देखकर ही आपको पता लग रहा है कि एकदम फूले फूले बने हुए हैं और एकदम क्रिस्पी बने हुए हैं। तो और इसे आप चटनी के साथ, सॉस के साथ या हरी चटनी के साथ या चाय के साथ आप इसे खा सकते हैं। और इसे आप नॉर्मली किसी के भी साथ से आसानी से इसे खा बनाकर खा सकते हैं। माने छोटी मोटी भूख लगे ना तब हम इसे आसानी से बना सकते हैं। तो मैं इसे आपको देखिए अंदर से तोड़कर भी बताती हूँ, एकदम क्रिस्पी बने हुए हैं और एकदम क्रिस्पी और करारे और कुरकुरे बने हुए हैं और खाने में काफ़ी स्वादिष्ट लगते हैं। आप इस तरीके से एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा, ये वाकई काफ़ी अच्छे लगते हैं। और इसमें हमने जो चावल का ऐड आटा ऐड किया था उससे हमारे जो पकौड़े हैं वो एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी बनते हैं। बिना बेकिंग पाउडर के, बिना बेकिंग सोडे के हम इसे आसानी से घर पर बना सकते हैं। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी हो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे ये पकौड़े की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।